दोस्तों नमस्कार। दोस्तों वो पाँच बातें बताने वाला हूँ जो स्कूल ने नहीं सिखाई लेकिन RCM ने सिखा दिया। जी हाँ दोस्तों, स्कूल कॉलेज में हम जब जाते हैं तब हमारा उद्देश्य रहता है ज्ञान, और शायद इसीलिए ही स्कूलें बनाई गई थी ताकि जो लोग हैं, जो छोटे हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान मिले दुनियादारी के बारे में और हर एक चीज़ के बारे में जो उनको चाहिए। लेकिन हो कुछ और ही रहा है, जो उनको चाहिए वो तो नहीं मिल रहा है, जो उनको नहीं चाहिए, जिसकी ज़रूरत नहीं है, वो लगातार स्कूलों में मिल रहा है। स्कूलों में जो सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें से मैं मानता हूँ एट्टी परसेंट तक जो नॉलेज होता है वो हमें चाहिए ही नहीं। हाँ, मैं मानता हूँ फिफ्थ क्लास तक जो सिलेबस होता है वो बेस्ट है, वो पढ़ना भी चाहिए ताकि हमें जीके का नॉलेज हो सके, मॉरल वैल्यूज़ का नॉलेज हो सके, एबीसीडी का नॉलेज हो, हो सके, एक सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज हो सके, इसलिए फिफ्थ ठीक है या एट्थ तक भी ठीक है। लेकिन हमें नाइन्थ टेंथ ऐसे पढ़ाई दी जाती है जिसका सब्जेक्ट्स का हमारा कोई नाता भी नहीं होता है, हमें पढ़ने की इच्छा नहीं होती है। कई ऐसे विद्यार्थी हैं जिनको उसके बारे में कोई रुचि नहीं है, फिर भी उसे पढ़ना पड़ता है। स्कूल दोस्तों, स्कूल मेरे हिसाब से स्कूल में ऐसी शिक्षा दी जानी चाहिए जो हमें काम आए। अब आप देखो, नर्सरी टू ट्वेल्थ यदि हम पढ़ते हैं तो करीब हमारी एज सत्रह की हो जाती है, एवरेज अठारह की भी हो जाती है, किसी की सोलह की भी हो जाती है, अलग अलग रेशियो हो सकता है। एवरेज एज सोलह सत्रह होती है, लेकिन सोलह सत्रह साल बर्बाद करने के पीछे हमें मिला क्या, वो यदि आप एनालिसिस करेंगे तो आप बहुत ही पीछे रह जाएंगे। ठीक है, इसलिए हम इंडियन एजुकेशन सिस्टम की तुलना करते हैं फॉरेन एजुकेशन सिस्टम से, क्योंकि वहाँ जो प्रैक्टिकल नॉलेज देते हैं, वहाँ जो सत्रह साल का लड़का या लड़की होता है वो हमसे कई गुना आगे होता है, क्योंकि उसको इस तरीके की लर्निंग्स मिली। हम किसको दोष दें, हम किसको दे, दोष दे सकते हैं? स्कूल को दोष दे सकते हैं। क्यों देंगे? क्योंकि आखिर वही तो हमें नॉलेज नहीं होता कि हमको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, लेकिन हमें जैसा पढ़ाया जाता है हम उसी पर विश्वास कर लेते हैं कि हाँ ये जो पढ़ाया जा रहा है वो एकदम सही है, लेकिन ऐसा सही नहीं है। आप देखो, टेंथ क्लास की बात करूँ मैं, जैसे मैंने टेंथ क्लास पढ़ी थी तो मैंने सीखा था, जैसे मैंने पहला चित्र यहाँ पर दिया हुआ है कि दर्पण जो होता है, लेंस होता है, उस पर कोई रेज आती है वो वापस आ जाती है वगैरह वगैरह, परावर्तन कहते हैं इसको। अब ये चीज़ कहाँ काम आएगी मुझे? मैं टेंथ में था, इन चीज़ों को समझ ही नहीं सकता था और ये रट्टा मार मार के समझा दी जाती थी हमको, जबकि इसका कोई मतलब नहीं। आगे जाकर के हमको कहाँ काम आएगा, मुझे साइंस लेना ही नहीं है तो मैं क्यों पढ़ूँ प्रकाश का दर्पण। पौधों में रिप्रोडक्शन को पढ़ाया जा रहा है, अरे हमको नहीं समझना है। कभी केमिस्ट्री पढ़ाई जा रही है, टेंथ क्लास की बात कर रहा हूँ जो सबको पढ़नी पड़ती है। इलेवन ट्वेल्थ में तो फिर भी आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, लेकिन टेंथ में हमको ये सब पढ़ाया जा रहा है जिसके हमें नहीं जरूरत है यार। आप प्रैक्टिकली सोच के देखो तो कार्बन्स पढ़ाए जा रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ाई जा रही है, उसके बाद एकदम से मैथ्स पढ़ा दी जाती है जिसमें ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाई जा रही है, जो हमको पता भी नहीं है कहाँ यूज़ लेनी है, फिर भी हम उसको पढ़ रहे हैं। इसके बाद पॉलिटिक्स पढ़ाई जाती है, पॉलिटिक्स की कोई लेना देना नहीं है, फिर भी हमें वो पढ़ाई जाएगी। लोकतंत्र के बारे में ऐसी चीज़ें पढ़ाई जाएगी जो अभी एग्जिस्ट नहीं करती, वो भी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं।
बायो जो ज्योग्राफी होती है वो पढ़ाई जाती है। अब नहीं है इंटरेस्ट ज्योग्राफी में, फिर भी पढ़नी पड़ती है। हमें पढ़ना पड़ता है कि जो आ, कोयला है कहाँ से निकलता है, नदियाँ हैं कहाँ से निकलती है। चलो कई सारी चीज़ें जीके के लिए भी होती है, वो अच्छा है, लेकिन ऐसी ऐसी चीज़ें जो बहुत हिस्ट्री की है वो भी हमें पढ़नी पड़ती है। फ्रांस की क्रांति पढ़नी पड़ती है। अब फ्रांस की क्रांति, फ्रांस का जो अंदर उसके अंदर जो भी इंडिपेंडेंस के लिए हुआ, हमें क्या करना उससे, फिर भी हमें वो पढ़ना पड़ता है। हिस्ट्री पढ़नी पड़ती है, इकोनॉमिक्स पढ़नी पड़ती है। इकोनॉमिक्स भी ऐसी ऐसी जो हमें कोई लेना देना नहीं है, जो हमें समझ भी नहीं आती, लेकिन रट्टे मारने के लिए लेनी पड़ती है ताकि हम एग्जाम में पास हो जाए, ओनली फॉर एग्जाम। और ये एग्जाम भी होते हैं जॉब के लिए। कोई ऐसा नहीं कहेगा कि ट्वेल्थ पास कर लो आप बिजनेस स्टार्ट कर लोगे, ट्वेल्थ पास कर लो आपकी इनकम स्टार्ट हो जाएगी। नहीं, ट्वेल्थ पास कर लो आपकी जॉब लग जाएगी। उसके लिए भी हमें और कॉम्पिटिशन की तैयारी करनी पड़ेगी। मैंने किसी से पूछा, भाई ये बाबर जो आया था हमारे इंडिया में, ये मैंने पढ़ तो लिया, लेकिन ये कहाँ काम आएगा? तो अगला व्यक्ति कहता है अरे भाई एग्जाम्स में आएगा। मैं कहा चलो ठीक है, एग्जाम्स भी पास कर लिए ट्वेल्थ के, इलेवंथ के जो भी थे, अब कहाँ काम आएगा? कि भाई कंपटीशन के एग्जाम्स में आ, काम आएंगे। मतलब ये जो चीज़ें सब एग्जाम्स तक ही है यार, कहाँ पर काम आ रही है? तो कुल मिला के बी सी ए करो, बी एस सी करो, एम बी ए करो, कोई कोर्स करो, सबका मतलब यही कि आपको जॉब मिल जाए। बस हमारा एजुकेशन सिस्टम यहीं तक ही सीमित है, इसलिए हमें कोई फाइनेंशियल एजुकेशन नहीं दी जाती, कोई कम्युनिकेशन स्किल नहीं सिखाई जाती, पर्सनल डेवलपमेंट नहीं सिखाया जाता है स्कूलों में। सिर्फ रट्टा मारते रहो, पढ़ते रहो, एग्जाम्स में टॉप करो, बस ख़त्म बात। पहले तो फिर भी सबको इक्वल बनाया जाता था, लेकिन आजकल देखो टॉपर्स टॉपर्स को अच्छा माना जाता है, जबकि टॉपर्स अच्छे नहीं होते। अच्छी हमेशा इंसान की क्रिएटिविटी होती है। कई टॉपर्स होकर भी फेल हो जाते हैं, कई टॉपर्स होकर सफल भी हो जाते हैं, कई बैक बेंचर सफल हो जाते हैं, कई फेलियर्स असफल भी होते हैं। देखो सबका सब चलता है, कोई एक चीज़ फिक्स हो ऐसा कुछ नहीं कह सकते। तो इसलिए इन धारणाओं को हटाना पड़ेगा। तो मेरा आज का टॉपिक क्या था, मैंने आपको बताया, प्रैक्टिकल नॉलेज जो RCM देता है स्कूल नहीं देती। टेंथ क्लास तक, ट्वेल्थ क्लास तक में प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं दी गई, जो लेनी बहुत ज़रूरी है। आज के टाइम में पांच ऐसी चीज़ें जो बहुत काम आने वाली है। पहला है कम्युनिकेशन स्किल्स, लोगों से बात करने का तरीका, चाहे जॉब हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे कोई भी फील्ड में आप काम कर रहे हो, कोई भी फील्ड हो, communication skills is the important. Communication, किसी से भी कम्युनिकेशन करो आप, कस्टमर से कम्युनिकेशन करो, अपने बॉस से, अपनी टीम से, अपने अपलाइन से, अपने डाउनलाइन से, कहीं सेल्स कर रहे हो तो कस्टमर से, क्लाइंट से, सप्लायर से, किसी से भी आपको कम्युनिकेशन आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे हमारे आधे से ज़्यादा काम बनते हैं। आपके सोर्सेज कम हो जाए, आपकी स्किल्स कम हो जाए, आपकी क्रिएटिविटी कम हो, आपके प्रोडक्ट में दम नहीं हो, तो भी कम्युनिकेशन स्किल काम आती है। कम्युनिकेशन स्किल रिजल्ट दे सकती है। इसलिए कम्युनिकेशन स्किल सीखना पड़ता है, जो एक्सपीरियंस से सीखी जाएगी। जब तक हम प्रैक्टिकली लोगों से बात नहीं करेंगे, हम सीखेंगे नहीं उस चीज़ों को, ऑब्जर्व नहीं करेंगे, तब तक नहीं सीखा जाएगा। और ऑब्जर्व करना सिखाएगा कौन? कोई एक व्यक्ति सिखाएगा जिसको हम कहते हैं अपलाइन। RCM business में ये सब सीखा जाता है।
स्कूल नहीं सिखाया कि कैसे आप बोलो, ठीक है ना। नर्सरी केजी तक सब सिखाया कि किस तरीके से बोलना चाहिए, लालच बुरी बला है, ऐसे नहीं करो वैसे नहीं करो, लेकिन रियल लाइफ में दुनियादारी में कैसी बातें करनी चाहिए वो नहीं सिखाया। क्लाइंट को किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है वो नहीं सिखाया। तो क्या मतलब, जबकि हर जगह कम्युनिकेशन स्किल काम कर रही है। मैं कोई बिजनेस का सपोर्टर नहीं हूँ यहाँ पर, मैं बिजनेस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हर जगह की बात कर रहा हूँ। प्रेजेंटेशन स्किल, कोई भी चीज़ आप प्रेजेंट नहीं कर पाओगे तब तक काम के नहीं हो। आप जब सेल्स करने जाते हो अपने प्रोडक्ट के बारे में प्रेजेंट करना पड़ेगा आपको। आप फ्रीलांसिंग करते हो अपने प्रोजेक्ट के बारे में आप अगले को कन्वेंस करोगे कैसे? प्रेजेंटेशन के माध्यम से। प्लान दिखाओगे प्रेजेंटेशन के माध्यम से। आप कस्टमर्स को प्रभावित करोगे अपनी प्रेजेंटेशन के माध्यम से। अपनी टीम को ग्रो कैसे करोगे, उनको प्रेजेंटेशन देनी पड़ेगी हर चीज़ की। जॉब करोगे वहाँ भी आपकी टीम होगी, आपके बॉस होंगे, उसको प्रेजेंट करना पड़ेगा अपने काम को, है ना। अपने काम को भी प्रेजेंट करना पड़ता है, हर चीज़ को प्रेजेंट करना पड़ता है। उसी स्किल को कहते हैं प्रेजेंटेशन स्किल। नहीं सिखाएगा स्कूल, RCM ने सिखाया है। कैसे सिखाया है? आप लगातार काम कर रहे हो, आपके अपलाइन सिखाती है, छोटी-छोटी बातें बताती है, ये सब क्या है? प्रेजेंटेशन स्किल्स आप सीख रहे हो प्रैक्टिकली नॉलेज के साथ। इसलिए बार-बार कह रहा हूँ, प्रेजेंटेशन स्किल, कम्युनिकेशन स्किल सब जरूरी है, स्कूल नहीं सिखाएगा। नेक्स्ट है पब्लिक स्पीकिंग। पब्लिक स्पीकिंग जिसने हासिल कर ली, मान लो उसने दुनिया जीत ली। लोगों को प्रभावित करना, लोगों से बातें करना, मंच पर खड़े होना, मंच पर बातें करना, एक्सप्रेशन दिखाना, हाँ या ना कहना, लोगों को अपनी बातों में इंटरेस्ट दिखाना, ये सब होता है पब्लिक स्पीकिंग। इसकी एक बहुत बड़ी कला होती है। जिसने मंच को जीत लिया उसने दुनिया जीत ली। मैं हर बार कहता हूँ यार, आज बड़े से बड़ा लीडर क्यों लोगों को प्रभावित करता है? क्योंकि उसके अंदर बोलने की कला है। मोदी जी हो, राहुल गांधी हो, अरविंद केजरीवाल हो, पॉलिटिक्स देख लो तो बॉलीवुड भी देख लो आप, उसमें भी कई लोग पब्लिक स्पीकिंग करते हैं, लोगों को प्रभावित करते हैं, भले वो कैमरा के सामने बोले या मंच पर बोले, कैसे भी बोले। आपके बोलने में जो शब्द होते हैं उसका आप अच्छे से इस्तेमाल करो, आप अच्छे से एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करो, लोगों से अच्छे से डील करो, वो होती पब्लिक स्पीकिंग। यदि वो सीख ली जाए तो आप हर फील्ड में अच्छा मुकाम हासिल कर सकते हो। लेकिन वो कब होगा? जब आपको पब्लिक स्पीकिंग आती हो, आपने सीखी हो, आपने करी हो, उसका एक्सपीरियंस लिया। और एक्सपीरियंस कहाँ लोगे? RCM में लोगे, क्योंकि आप RCM में वीकली मीटिंग्स प्लान दिखाने का आपको मौका मिल रहा है, आपको प्रोडक्ट प्रेजेंटेशन देने का मौका मिल रहा है, आपको मंच पे खड़े रहने का मौका मिल रहा है, आपको पब्लिक को स्पीक करने का मौका मिल रहा है। ये सब कब मिलेगा? जब आप RCM में ज्वाइन होंगे। कोई स्कूल नहीं बताएगा, स्कूल में नहीं खड़े होने का मौका दिया जाता। आजकल दिया जाता है, कई स्कूलों में मैंने देखा है, लेकिन उस तरीके से नहीं जो तरीका होना चाहिए। तो इन बातों को समझो और अपने जो आसपास के स्टूडेंट्स हो उनको बताओ। चौथा, लीडरशिप स्किल्स। लीडरशिप, अपनी टीम को हैंडल करना, अपनी टीम को एक लीडरशिप देना। लीडरशिप बहुत बड़ा वर्ड है अपने आप में। कोई बॉसिज्म नहीं है, लोगों को झाड़ना नहीं है, लोगों को नीचा नहीं दिखाना है, है ना, लोगों को से व्यर्थ की बातें नहीं करनी है। टीम में ग्रोथ चाहिए, बिजनेस में ग्रोथ चाहिए, अपनी टीम वर्क में ग्रोथ चाहिए, उसके लिए टीम को हैंडल करना पड़ेगा, उसको कहते हैं लीडरशिप।
अपनी टीम को आगे ले जाना है आपको, एक एक व्यक्ति के से हाथ मिलाना है आपको, एक एक व्यक्ति का साथ देना है आपको, उसको कहते हैं लीडरशिप स्किल। कभी सीखा है स्कूल में लीडरशिप होती क्या है? हाँ, इलेवन ट्वेल्थ में जब आपका वो बिजनेस का चैप्टर आएगा ना, उसमें आप लीडरशिप जरूर सीख लोगे, लेकिन एकदम थ्योरेटिकल में प्रैक्टिकली कोई नहीं सिखाता, जबकि प्रैक्टिकली सिखाना चाहिए इन सब चीज़ों को। पांचवा, आज के वीडियो का final, total personality development, total पूरी पर्सनालिटी को चेंज कर देगा rcm business आपको, क्योंकि वो सिखाए आपके अंदर हर चीज़ को वो डेवलप करेगा। आपके बोलने की कला, आपके ड्रेसिंग सेंस, आपकी चलने की कला, आपको कस्टमर को हैंडल करने की कला, सेल्स की कला, हर चीज़ को वो सिखाएगा, जिससे आपकी पर्सनालिटी बदल जाएगी। कई लोग हैं जो पहले rcm से पहले कैसे थे, rcm के बाद कैसे हो गए, क्योंकि उनके अंदर पर्सनालिटी का चेंज आया है। स्कूल नहीं सिखाता ये सब चीज़ें। अभी तो मैंने सिर्फ पांच चीज़ें बताई, और तो कई सारी चीज़ें बताई नहीं है। आज rcm का सुबह का सेशन आप अटेंड करो कभी। आध्यात्मिकता सिखाई जाती है, संकल्प लेने की शक्ति सिखाई जाती है, आदतों में कैसे बदलाव करें वो सिखाया जाता है, है ना। लोगों से कैसे डील की जाती है, बड़ों का आदर कैसे किया जाता है, कैसे लोगों से रिस्पेक्टफुली बात की जाती है, हर चीज़ सिखा रहे हैं जो मैंने अभी बताई नहीं आपको, वो भी चीज़ें सिखाई जा रही है जो स्कूल में शायद नहीं सिखाई जाती। ऐसी ऐसी चीज़ें जो आप गुरुकुल में आओगे तो आपको पता लगेगा कैसी कैसी चीज़ें सिखाई जा रही है, जो हमें पूरा का पूरा परिवर्तित कर देगी। केवल एक बिजनेसमैन नहीं बनाएगी, एक पैसे कमाने की मशीन नहीं बनाएगी, एक अच्छा मानव बनाएगी, डाउन टू अर्थ बनाएगी, ईमानदार व्यक्ति बनाएगी, जो झूठ ना बोले, दिखावा ना करे, जो बड़ी ना हाँके, व्यसन मुक्त हो, हर चीज़ सिखाती है rcm. तो इसलिए केवल rcm एक बिजनेस नहीं, जीने की कला कहा जाता है इसको। अब मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को अपनी टीम में जरूर शेयर कीजिएगा, है ना। आप सब्सक्राइब करते तो हमें मोटिवेशन मिलता है, इस तरीके के वीडियोस हम लाते रहते हैं। हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.